आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं नीलेश और इस वीडियो में हम सीखेंगे हिंदी नामों की इंग्लिश में स्पेलिंग लिखना और पढ़ना। हम इस वीडियो में कुछ नामों को लिखकर प्रैक्टिस करेंगे, परंतु सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हिंदी अक्षरों के लिए इंग्लिश का कौन सा अक्षर आता है और मात्राओं के लिए भी हम इंग्लिश के कौन से अक्षर लिखते हैं। आपके सामने है अ, आ, इ, ई, जो कि स्वर है और मात्राएं भी है। मतलब आ की मात्रा के लिए ए या डबल ए लिखते हैं और आ के लिए भी ए या डबल ए लिखते हैं। छोटी ई के लिए या छोटी ई की मात्रा के लिए आई, बड़ी ई या बड़ी ई की मात्रा के लिए डबल ई, छोटा ऊ या छोटा ऊ की मात्रा के लिए यू, बड़ा ऊ या बड़ा ऊ की मात्रा के लिए डबल ओ, ओ या ओ की मात्रा के लिए ओ और औ या औ की मात्रा के लिए ए यू। तो इस प्रकार अक्षरों और मात्राओं के लिए हम एक ही अक्षर लिखते हैं। अम की बिंदी है तो ए एन या एम लिखते हैं उच्चारण के हिसाब से, और बिंदी के लिए हम एन लिखते हैं। अह के लिए ए एच या एच और चंद्राकार बिंदी के लिए एन लिखेंगे। अब है आपके सामने वर्णमाला, इसको आप ध्यान से देखिए और पढ़िए। मैं वीडियो को जल्दी जल्दी बढ़ा दूंगा, मगर आपको वीडियो को पॉज करके, रोक करके सारी वर्णमाला को अच्छे से पढ़ना है। आपको याद रखना है कि कौन से हिंदी के अक्षर के लिए इंग्लिश का कौन सा अक्षर आता है। तो आप पॉज कर लीजिए और पढ़ लीजिए। रोकिए, पॉज कीजिए, पॉज करिए, पॉज करिए, पॉज किए, पढ़िए। हम जान चुके हैं कि हिंदी के अक्षरों के लिए इंग्लिश का कौन सा अक्षर आता है। अब हम इस नाम की इंग्लिश में स्पेलिंग लिखेंगे। इस नाम का पहला अक्षर है नी, न और छोटी ई की मात्रा। तो न के लिए लिखते हैं एन। नाम का पहला अक्षर हमेशा कैपिटल लिखते हैं, बड़ा लिखते हैं, मतलब बड़ी ए बी सी डी लिखते हैं। और छोटी ई की मात्रा है न में, तो छोटी ई की मात्रा के लिए लिखते हैं हम आई, एन आई। फिर है म और म के ऊपर र की रेफ। तो ऊपर वाली र की रेफ का उच्चारण जिस अक्षर पर रहती है उसके पहले होता है। जैसे आप बोल के देखिए निर्मला, तो र हमने कब बोला? म के पहले, इसलिए लिखेंगे भी म के पहले। तो र की रेफ की लिखते हैं हम आर। फिर म के लिए लिखेंगे एम, फिर ला, तो ल के लिए एल, आ की मात्रा के लिए ए, निर्मला। तो इस प्रकार हम इस वीडियो में अलग-अलग प्रकार के नामों को लिखेंगे। अगला नाम पूर्णिमा में प और बड़ा ओ की मात्रा है तो प के लिखेंगे पी, बड़ा ओ की मात्रा के लिए डबल ओ। फिर है आपका नी, परंतु ऊपर रकी रेफ, तो रकी रेफ के लिए पहले आर लिखेंगे, तो ऊपर वाली रकी रेफ का लिखेंगे हम अक्षर के पहले, जैसे पिछले नाम में किया। फिर है नी, तो इस अण के लिए भी एन ही लिखते हैं, छोटी ई की मात्रा के लिए लिखेंगे आई। फिर है माँ, तो म के लिए एम, आ की मात्रा के लिए ए, पूर्णिमा।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी।
अगला नाम, पहला अक्षर ती, त में छोटी ई की मात्रा, तो त के लिए टी, छोटी ई की मात्रा है तो आई। फिर है ल, तो ल के लिए लिखेंगे एल, अ की ध्वनि इसलिए ए। कुछ नाम जहाँ पे कोई भी मात्रा नहीं होती है, मगर उच्चारण करते समय, बोलते समय अ का स्वर भी आता है, अ की ध्वनि होती है, तो वहाँ पर हम अ की ध्वनि के लिखते हैं ए। जैसे तिल, अ की ध्वनि हुई इसलिए ए लिखा। फिर है क, क के लिए के। फिर है चंद में पहला अक्षर च, च के लिए सी एच लिखते हैं। च के ऊपर है बिंदी, तो बिंदी के लिए हम लिखेंगे ए एन। और फिर है द, तो द के लिए लिखते हैं इंग्लिश में डी। तिलक चंद। अगला नाम युगांत, पहला अक्षर यू, तो य के लिए वाई, छोटा उ की मात्रा के लिए यू। फिर है ग, तो ग के लिए जी, आ की मात्रा के लिए ए। फिर है आधा न, तो पूरे न के लिए भी एन ही लिखते हैं, तो आधे के लिए भी एन ही लिखेंगे। और अगला अक्षर है त, तो त के लिए लिखेंगे फिर टी, यू गान त। तो याद रखें कि जो पूरे के लिए लिखते हैं वही आधे के लिए भी हम लिखते हैं।
अगला नाम पहला अक्षर न, तो न के लिए इंग्लिश में एन, अ की ध्वनि इसलिए ए। अगला अक्षर म्र, तो म्र के लिखते हैं हम एम, म के लिए र के रेफ के लिए आर, अ की ध्वनि इसलिए ए, तो म्र हुआ एम आर ए म्र। फिर लिखा है ता, तो त के लिए टी, आ की मात्रा के लिए ए, नम्रता। अगला नाम दमयंती, पहला अक्षर द, द के लिखते हैं डी, अ की ध्वनि के लिए ए, फिर है म, म के लिए एम, फिर य, य के लिए वाई, बिंदी लगी है तो इसके लिए ए एन, और अगला अक्षर है ती, तो त के लिए टी। त में है यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा, परंतु आखिरी में है तो अधिकतर लोग जब बड़ी की मात्रा आखिरी में होती है तो आई लिखते हैं। दम यंती। अगला नाम प्रेरणा में पहला अक्षर प्रे, तो प्र है और इसमें ए की मात्रा, तो प्र के लिए पी आर प्र और ए की मात्रा के लिए ई प्रे। फिर है र, र के लिए आर, अ की ध्वनि हो रही है इसलिए ए। फिर है ना, तो इस न के लिए एन, आ की मात्रा के लिए ए, प्रेरणा। अगला नाम पहला अक्षर गी, तो ग के लिए जी, छोटी ई की मात्रा के लिए आई, फिर है र, र के लिए आर, फिर है ध, ध के लिए डी, एच, अ की ध्वनि है ध के साथ इसलिए ए, और र, र के लिए आर, गी र ध र। अगला नाम मोहित, मो में म के लिए एम, ओ की मात्रा के लिए ओ, फिर है ही, तो ह के लिए एच, छोटी ई की मात्रा के लिए आई, और त, त के लिए टी, मो ही त।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें।
यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें, आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.